नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा, स्वागत है आप सभी का The News में। इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें कि Delhi के पूर्व उप मुख्यमंत्री और aam aadmi party के नेता मनीष सिसोदिया को Delhi की राउज एवेन्यू कोर्ट से एक बार फिर बड़ा झटका लगा है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, मनीष सिसोदिया की जमानत याचिका को एक बार फिर खारिज कर दिया गया है और इस बार ईडी और सीबीआई दोनों ही मामले में मनीष सिसोदिया को कोर्ट द्वारा कोई भी राहत नहीं दी गई है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, सीबीआई और ईडी दोनों ही मामले में Delhi की राउज एवेन्यू कोर्ट ने मनीष सिसोदिया को बड़ा झटका देते हुए उनकी जमानत याचिका को पूरी तरीके से खारिज कर दिया है। जिसके बाद सूत्रों के हवाले से यह अपडेट भी निकलकर सामने आ रही है कि यहाँ जमानत ना मिलने के बाद अब मनीष सिसोदिया Delhi हाई कोर्ट का दरवाजा खटखटाते नजर आएंगे। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, aam aadmi party के नेता मनीष सिसोदिया को अदालत से एक बार फिर बड़ा झटका लगा है। Delhi कोर्ट ने शराब नीति घोटाले मामले में उनकी जमानत याचिका खारिज कर दी है और वह दूसरी बार है, ये आपको बता दें कि आपको बता दें कि ये दूसरी बार है जब उनकी जमानत याचिका को खारिज कर दिया गया है। इससे पहले निचली अदालत, हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट ने भी उन्हें जमानत देने से इनकार कर दिया था। तो वहीं राउज एवेन्यू कोर्ट के इस फैसले को चुनौती देते हुए मनीष सिसोदिया अब Delhi हाई कोर्ट का रुख करते नजर आएंगे। जी हां, बिल्कुल सही सुना आपने। आपको बता दें कि मनीष सिसोदिया को फरवरी 2023 में गिरफ्तार किया गया था। तब से अब तक यानी एक साल से ज्यादा लंबा वक्त अब वो जेल में बिता चुके हैं, लेकिन इसके बाद भी उन्हें राहत मिलती नजर नहीं आ रही है। बता दें मनीष सिसोदिया को Delhi शराब घोटाले मामले का मुख्य साजिशकर्ता बताया गया था और यह भी कहा गया था कि मनीष सिसोदिया ने तकरीबन 14 फोन और तकरीबन जो है आपको बता दें कि 17 से 18 सिम्स जो है वो बर्बाद किए थे और डिजिटल सबूतों को बर्बाद करने में भी करोड़ों रुपए का खर्च जो है किया गया था। जिसके बाद व्हाट्सएप चैट जो है चैट के जरिए इससे लेकर बड़ा खुलासा हुआ था, लेन देन के बारे में जानकारी मिली थी और ये भी पता चला था कि जिन लॉबी से जो ये लेन देन की बातें होती थी, करोड़ों का काम किया जाता था और उसमें कई सारी मीटिंग्स होती थी, वहाँ पर मनीष सिसोदिया भी मौजूद रहते थे और मनीष सिसोदिया को इसके बारे में पूरी पूरी जानकारी थी। और ये जो घोटाला हुआ इससे जो जुड़े पैसे निकलकर सामने आए उसे गोवा चुनाव में खर्च कर दिया गया था और इन सब के बीच एक मुख्य कड़ी थी, वो थी मनीष सिसोदिया। और यही कारण था कि मनीष सिसोदिया को मुख्य साजिशकर्ता के तौर पर बताया गया था। कई बार इनके यहाँ छापेमारी भी हुई थी, कई बार जो है इनसे कई सारे सवाल भी पूछे गए थे और आखिरकार फरवरी 2023 में मनीष सिसोदिया को गिरफ्तार कर लिया गया। इसके बाद से लगातार चाहे वो हाई कोर्ट हो, निचली अदालत हो, Delhi की राउज एवेन्यू कोर्ट हो या फिर सबसे बड़ी सुप्रीम कोर्ट हो, सभी जगह से सिर्फ और सिर्फ मनीष सिसोदिया को निराशा ही हाथ लगी है। और अब एक साल का लंबा समय हो चुका है मनीष सिसोदिया को तिहाड़ जेल में व्यतीत करते हुए। इसी बीच अब Delhi शराब नीति मामले में आरोपी बनाए गए Delhi के पूर्व उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया को अब राउज एवेन्यू कोर्ट से बड़ा झटका लगा है। राउज एवेन्यू कोर्ट ने मनीष सिसोदिया की जमानत याचिका खारिज कर दी है। ये मनीष सिसोदिया की दूसरी जमानत याचिका है। इससे पहले भी निचली अदालत से लेकर सुप्रीम कोर्ट ने भी मनीष सिसोदिया को जमानत देने से इनकार कर दिया था। जमानत पर बहस के दौरान कोर्ट में ईडी ने बताया कि Delhi शराब नीति मामले में मनीष सिसोदिया ही मुख्य साजिशकर्ता है। सीबीआई ने भी कहा कि मनीष सिसोदिया प्रभावशाली व्यक्ति हैं और अगर उन्हें जमानत मिलती है तो ये सबूतों के साथ छेड़छाड़ कर सकते हैं और गवाहों को भी प्रभावित कर सकते हैं। इससे पहले भी आपको बता दें कि ईडी ने कई बार ये दलीलें दी है कि मनीष सिसोदिया कोई आम व्यक्ति या आम आदमी नहीं है। यह व्यक्ति Delhi का उप मुख्यमंत्री रह चुका है, आज भी aam aadmi party का नेता है और ऐसे में अगर इसे बाहर जाने की इजाज़त मिलती है तो ये पूरा जो जांच है वो काफ़ी ज़्यादा प्रभावित होगा। जांच निष्पक्ष तरीके से नहीं हो पाएगा क्योंकि गवाहों के साथ छेड़छाड़ होगी भी, साथ ही साथ सबूतों को मिटाने का प्रयास भी किया जाएगा। और चूंकि मनीष सिसोदिया मुख्य साजिश करता है तो उनकी जमानत पर जाने से काफ़ी ज़्यादा फर्क, क्योंकि ये असर जो है इस पूरे जो है अगर आप कहेंगे जांच पर पड़ेगा। और यही कारण है कि मनीष सिसोदिया को जमानत नहीं मिले। इसे लेकर लगातार अगर आप कहेंगे कि दलीलें दी गई थी और अब उनकी जमानत याचिका को खारिज दूसरी बार कर दिया गया है। बता दें सिसोदिया को निचली अदालत से भी झटका लग चुका है, हाईकोर्ट से भी झटका लग चुका है, सुप्रीम कोर्ट से भी झटका लग चुका है। और जमानत का विरोध करते हुए जांच एजेंसी ने यही कहा कि सिसोदिया घोटाले के किंगपिन है और इसीलिए इनको जमानत नहीं दी जानी चाहिए। जांच एजेंसी ने यह भी दावा किया कि अगर उन्हें जमानत दी गई तो वो सबूतों से छेड़छाड़ कर सकते हैं और गवाहों को भी प्रभावित कर सकते हैं। और यही कारण है कि इसका पूरा पूरा ध्यान रखा जाना चाहिए और मनीष सिसोदिया को जमानत जो है नहीं देनी चाहिए। यही नहीं, सीबीआई ने जमानत के विरोध में क्या जो और दलीलें दी, आपको बता दें कि उन्होंने ये भी कहा कि उनकी याचिका में देरी का कई सारे जो ग्राउंड्स हैं उन्होंने कहा हम बता चुके हैं देरी में क्या कारण है। इसी कोर्ट ने अपने पुराने आदेश में भी माना है कि सिसोदिया मास्टरमाइंड है। चूंकि सिसोदिया की ओर से दलीलें पिछली सुनवाई के दौरान ही दी जा चुकी है, लिहाजा सिसोदिया के खिलाफ ईडी और सीबीआई में दर्ज मामले को राउज एवेन्यू कोर्ट ने फैसला सुरक्षित किया, जो कि आज सुनाया गया और इसकी याचिका खारिज कर दी गई। मनीष सिसोदिया को Delhi शराब नीति 2021-22 के बनाने और कार्यान्वयन में कथित भ्रष्टाचार के लिए 26 फरवरी 2023 को सीबीआई ने गिरफ्तार किया था। बाद में मनी लॉन्ड्रिंग के मामले जो है देखने के लिए मिले और इसमें ईडी की भी एंट्री हुई और इसी तरीके से सीबीआई और ईडी से जुड़े इस मामले में किसी भी तरीके से मनीष सिसोदिया को कोई राहत नहीं मिली और मनीष सिसोदिया को बड़ा झटका लग गया है और मनीष सिसोदिया अब फिर से तिहाड़ जेल के सलाखों के पीछे ही रहेंगे। लेकिन अब कहा जा रहा है कि राउज एवेन्यू कोर्ट से जमानत नहीं मिलने के बाद अब मनीष सिसोदिया जो है Delhi हाई कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाएंगे। जी हाँ, Delhi हाई कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाएंगे वो, और वहां से जो है अगर आप कहेंगे कि स्थिति को अपने हिसाब से मोड़ने का प्रयास करेंगे। लेकिन इससे पहले भी Delhi हाई कोर्ट ने उनकी जमानत याचिका को खारिज किया हुआ है, सुप्रीम कोर्ट ने भी इसे खारिज किया हुआ है, निचली अदालत ने भी इसे खारिज किया हुआ है। और ऐसे में अगर मनीष सिसोदिया एक बार फिर से Delhi हाई कोर्ट जाते हैं तो ये देखना दिलचस्प होगा कि इस बार उन्हें Delhi हाई कोर्ट से कोई रियायत मिलती है या फिर वहां से भी उन्हें निराशा ही हाथ लगती है, जिससे कि हम आपको रखेंगे अपडेटेड। फिलहाल के लिए हमने आपको जो पूरा मामला है ये बड़े विस्तार से बताया है कि पूरा मामला क्या है, किस तरीके से Delhi के पूर्व उप मुख्यमंत्री और aam aadmi party के नेता मनीष सिसोदिया को Delhi की निचली अदालत, यूं कहिए Delhi के राउज एवेन्यू कोर्ट से बड़ा झटका लगा है, जहां पर उनकी जमानत याचिका को खारिज कर दिया गया है। और साथ ही साथ ये जो जमानत याचिका थी ये ईडी और सीबीआई दोनों ही मामले में थी। इस मामले की सुनवाई जो है हुई थी, फैसला सुरक्षित रखा गया था और आज उस पर फैसला सुनाते हुए मनीष सिसोदिया को बड़ा झटका लगा है। और ये दूसरा, अगर आप कहेंगे दूसरी बार ऐसा हो रहा है कि उन्हें इस तरीके से जो है राहत नहीं मिली है, क्योंकि इससे पहले भी Delhi की निचली अदालत, Delhi हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट से जमानत को लेकर मनीष सिसोदिया को झटके लग चुके हैं। और अब कहा जा रहा है कि निचली अदालत से मनीष सिसोदिया को जो राहत नहीं मिली है, जो जमानत नहीं मिली है, अब इसी जमानत के लिए मनीष सिसोदिया Delhi हाई कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाएंगे और वहां से किसी राहत की उम्मीद करेंगे। ये शराब घोटाले मामले को लेकर ही उनकी गिरफ्तारी हुई थी और इस मामले में सीबीआई और ईडी ने यही दलील दी कि चूंकि किंग पिन और मुख्य साजिशकर्ता मनीष सिसोदिया हैं और सिसोदिया को अगर जेल से रिहाई मिलती है, जेल से उन्हें बाहर जाने का मौका मिलता है, तो वो गवाहों के साथ छेड़छाड़ करेंगे ही, सबूत भी मिटाने का प्रयास करेंगे, जिसकी वजह से इस शराब घोटाले मामले में निष्पक्ष जांच नहीं हो पाएगी और जांच प्रभावित होगी। तो ऐसे में अब इस पूरे मामले पर आपकी भी जो राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर से जरूर साझा करिएगा। धन्यवाद।